अच्छा, हमारे पास ये जोन सी है चेन बन गई, ठीक है। अब क्या होगा कि हमारे पास जोन सा है वो, ये हम इसको कहते हैं प्री प्रो insuline, ठीक है। ये हमारे पास चेन होती कैसी है, इस तरह की, ठीक है, इस तरह की हमारे पास होगी चेन बनती है। आगे सबसे आगे हमारे पास होता है सिग्नल मालिक्यूल, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है ये ब्राउन वाला अल्फ़ा चेन, ठीक है। उसके बाद ये सी शेप जो है ये हमारे पास है सी पेप्टाइड, और आगे ये लास्ट पे ग्रीन वाला हमारे पास बनती है बीटा चेन, ठीक है। इसे हम कहते हैं प्री प्रो insuline, ठीक है, प्री प्रो insuline. ये इसमें हमारे पास ये बात याद रखनी है, ठीक है, प्री प्रो insuline में हमारे पास सिग्नलिंग मॉलिक्यूल भी अटैच्ड होता है, ठीक है। अच्छा, अब क्या होगा, हमारे पास एक एंजाइम आके इस पर रिएक्ट करेगा, ठीक है, और क्या होगा, हमारे पास सिग्नलिंग मालिक्यूल को जो है वो रिमूव कर देगा, क्योंकि उसका जो काम था उस आगे लेके आना सिग्नल को वो तो हो गया, ठीक है। अब इसका यहाँ पे कोई काम नहीं है, इसको यहाँ पे एंजाइम एक्ट करेगा और हमारा जो सा ये सिग्नल मालिक्यूल है इसको ख़त्म कर देगा, ठीक है। जब ये ख़त्म हो जाएगा सिग्नलिंग मालिक्यूल तो बाकी हमारे पास बचेगा अल्फ़ा चेन, सी पेप्टाइड और बीटा चेन, ठीक है। अब इसमें हमारे पास ये जब ये बाकी बच जाएगा, ठीक है, तो हमारे पास क्या होगा कि अल्फ़ा चेन और बीटा चेन के दरमियान एक हमारे पास बॉन्ड जो है वो अटैच हो जाएगा, ठीक है, जो कि अल्फ़ा चेन और बीटा चेन को लिंक करेगा, ठीक है। उस बॉन्ड को हम कहते हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड, ठीक है। ये अल्फ़ा चेन, ठीक है, और ये हमारे पास सी पेप्टाइड, ये बीटा चेन, अल्फ़ा चेन और बीटा चेन के दरमियान एक हमारे पास बॉन्ड आ गया जिसे हम कहते हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड। अब ये हमारे पास जब ये डाइसल्फाइड बॉन्ड अटैच हो जाएगा, ठीक है, तो इसको हम कहेंगे प्रो insuline, ठीक है, जिसमें हमारे पास सिग्नलिंग मालिक्यूल नहीं है, लेकिन हमारे पास कौन सी चीज़ की एडिशन हुई है, वो है डाइसल्फाइड बॉन्ड, ठीक है। ये हमारे पास था प्रो insuline और प्री प्रो insuline में डिफरेंस, ठीक है। अच्छा, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में हमारे पास प्रो insuline भी बन गया। अब प्रो insuline क्या होगा कि वो हमारे पास फर्दर जोन से है वो आ जाएगा गोल्जी में, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, गोल्जी। अब गोल्जी में आके क्या होगा कि हमारे पास जोन है अल्फ़ा और बीटा चेन दोनों तो बॉन्ड के थ्रू कनेक्ट हो गई थी ना, ठीक है। अब अब क्या होगा कि हमारे पास गोल्जी में आके हमारे पास एक एंजाइम एक्ट करेगा, ठीक है, और वो क्या करेगा, सी पेप्टाइड को भी अलग कर देगा, ठीक है, अल्फ़ा और बीटा चेन से सी पेप्टाइड को अलग कर देगा। बाकी हमारे पास बचेगी अल्फ़ा चेन और बीटा चेन, ठीक है, और इनके दरमियान में ये डाइसल्फाइड बॉन्ड बच गया, ठीक है। अब क्या होगा कि ये अल्फ़ा और बीटा चेन की जो से है ये और एक ये सी पेप्टाइड, ठीक है, ये दोनों अलग अलग हो गए। अब ये दोनों जो से हैं वो जाएंगे हमारे पास सेक्रेटरी ग्रैन्यूल्स में, ठीक है। सेक्रेटरी ग्रैन्यूल्स में जाके ये दोनों जो से हैं वो पैक्ड हो जाएंगे, ठीक है, दोनों पैक हो जाएंगे। और जब हमारे पास क्या होगा, जब हमारे पास सिक्रीशन होनी होगी, ठीक है, तो एक्सोसाइटोसिस होगी। ये हमारे पास बन चुका है ये insuline, ठीक है। insuline बेसिकली हमारे पास दो चीज़ों से मिलके बनता है, ठीक है। एक हमारे पास होता है अल्फ़ा चेन, ठीक है, एक हमारे पास होती है बीटा चेन, और उन दोनों को जो लिंक अप करती है वो होता है डाइसल्फाइड बॉन्ड, ठीक है। तो ये हमारे पास insuline बन चुकी है, ठीक है। अब insuline और सी पेप्टाइड जो से हैं वो अलग अलग जो से हैं ना वो सिक्रीटरी ग्रेन्यूल्स में जाके पैक हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे पैक होने के बाद जब हमारे पास सिक्रीट होना होगा इन्होंने एक्सोसाइटोसिस के थ्रू, ठीक है, तो ये हमारे पास सिक्रीट हो जाएंगे, insuline अपना फंक्शन परफॉर्म करेगा और सी पेप्टाइड अपना फंक्शन परफॉर्म करेगा। ये था हमारे पास insuline की synthesis.